हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल Gharelu nuskhe asardar upay में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज के टिप्स में मैं आपको स्किन वाइटनिंग यानी कि त्वचा के रंग को गोरा करने का एक आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। इसके इस्तेमाल से आपके चेहरे के रंग में बहुत ज्यादा निखार आएगा, साथ ही आपकी त्वचा ग्लोइंग हो जाएगी। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल बटन को जरूर क्लिक कर ले मेरे नए वीडियोस को देखने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। चेहरे के रंग को निखारने के लिए, चेहरे के सांवलेपन को दूर करने के लिए, साथ ही चेहरे के दाग धब्बों को दूर करने के लिए मैं जो नुस्खा बताने जा रही हूँ बहुत ही ज्यादा आसान है और इसके इस्तेमाल से आपके चेहरे के दाग धब्बे दूर होकर त्वचा के रंग में बहुत ज्यादा निखार आएगा। इसके लिए सबसे पहले आपको लेना है दूध, मिल्क आपको लेना है, आपको कच्चा दूध लेना है एक चम्मच। दूध हमारी त्वचा को अच्छे से क्लीन करता है, ये नेचुरल क्लींजर का काम करता है। दूध के इस्तेमाल से आपकी त्वचा के रंग का रंग में काफी निखार आता है, साथ ही यह त्वचा में जमे धूल मिट्टी गंदगी को अच्छे से साफ करता है, हमारी त्वचा को क्लीन करता है। इसके अलावा दूध हमारी त्वचा के दाग धब्बों को दूर करने में बहुत ही असरदार होता है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है आपको ऑरेंज जूस, आपको संतरे का रस इसमें मिक्स कर लेना है एक चम्मच। ऑरेंज जूस में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है। इसके अलावा ये हमारे दाग, त्वचा के दाग धब्बों को दूर करने में बहुत ही ज्यादा असरदार होता है। इसके इस्तेमाल से त्वचा में निखार आता है, साथ ही त्वचा के दाग धब्बे दूर होते हैं। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है शहद। आपको इसमें आधा चम्मच शहद मिक्स करना है। शहद हमारी त्वचा को मॉइस्चराइज करता है, साथ ही यह हमारी त्वचा को ग्लोइंग भी बनाता है। इसके अलावा शहद हमारी त्वचा के दाग धब्बों को दूर करने में बहुत ही ज्यादा असरदार होता है। इन सारी चीजों को आप अच्छी तरह से मिक्स कर लें। आप तब तक मिक्स करें जब तक कि शहद इसमें अच्छी तरह से घुल ना जाए। अब मैं बताती हूँ आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है। आपको इस्तेमाल इसको एक रुई की सहायता से करनी है। आपको एक कॉटन बॉल लेना है, इसमें आपको डिप करना है और फिर अपने चेहरे और गर्दन पर आप इसे अच्छी तरह से लगाएं। इस तरह से लगाने के बाद जब ये ड्राई हो जाए तो आपको फिर से दोबारा इसे अपने चेहरे पर लगाना है।
इस तरह से लगाने के बाद जब आप इसे, आपको इसे नॉर्मल पानी से धोना है। जब आप इसे धोएंगे, इसे वॉश करेंगे तो आप पाएंगे आपके चेहरे के रंग में काफी निखार आ गया है। साथ ही यह आपकी त्वचा को इंस्टेंट ग्लो देता है, तुरंत ही आपकी त्वचा पर ग्लो आएगा। साथ ही आपकी त्वचा के रंग में निखार आने के अलावा यह त्वचा के दाग धब्बों को दूर करने में बेहद असरदार है। इसका इस्तेमाल आप रोजाना कर सकते हैं। आपको पहले इस्तेमाल में फर्क देखने को मिल जाएगा। अगर आप कहीं शादी पार्टी में जा रहे हैं तो उसके पहले जाने से पहले आप इसका इस्तेमाल करें। आप पाएंगे आपकी त्वचा बहुत ज्यादा ग्लोइंग हो गई है और आपकी त्वचा में काफी निखार आ गया है। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज इसे शेयर जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।